ऐ मेरे वतन के लोगों, ज़रा आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी ज़रा याद करो कुर्बानी। नमस्ते, जोहार। मैं ashutosh kumar, मध्य विद्यालय मुरहुल कक्षा आठवीं का छात्र हूँ। आपके बीच स्वतंत्रता दिवस पर दो शब्द रखना चाहता हूँ। मंच पर उपस्थित परम आदरणीय प्रधानाध्यापक महोदय, आदरणीय शिक्षक वृंद, अध्यक्ष महोदय, विद्यालय प्रबंधन समिति के सदस्यगण, अभिभावकगण, विद्यालय परिवार के मेरे प्यारे दोस्त, भाइयों, बहनों और नन्हे मुन्ने बच्चों, विद्यालय प्रांगण में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। लाखों संघर्षों और बलिदानों के बाद मिली इस आज़ादी के पावन राष्ट्रीय पर्व के मौके पर आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हमारे प्यारे भारत देश का स्वतंत्रता दिवस है। आज के ही दिन 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा देश अंग्रेज़ों की 200 वर्षों की गुलामी से लाखों कुर्बानियों के बाद आज़ाद हुआ था। सवाल यह है कि जब आज़ादी हमें मिल गई तो फिर आज यह दिवस क्यों मनाएँ? तो आज उन शहीदों को याद करने का दिन है, उन्हें श्रद्धांजलि देने का दिन है। हम याद करें महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में 1920 में हुए असहयोग आंदोलन को, 1930 में हुए सविनय अवज्ञा आंदोलन को, 1942 में हुए भारत छोड़ो आंदोलन को, सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में हुए आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों की कुर्बानी को, भगत सिंह जैसे हजारों क्रांतिकारियों की शहादत को, खुदीराम बोस जैसे मात्र तेरह वर्ष की उम्र के छोटे क्रांतिकारी को, भीमराव अंबेडकर, ज्योतिबाराव फूले जैसे समाज सुधारकों के अथक प्रयास को, बिरसा मुंडा, सिदो कान्हो, फूलो झानो जैसे हजारों क्रांतिकारियों के बलिदान को, अठारह सौ सत्तावन के राष्ट्रीय विद्रोह राष्ट्रीय नायकों को, स्वामी विवेकानंद जी को, जिन्होंने राष्ट्रवाद और चरित्र निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, उन हजारों लाखों स्वतंत्रता सेनानियों को जिन्होंने देश के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर कर दिया।
बेशक हम दुनिया का सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश हैं। हमारी श्रम शक्ति यानी मानव श्रम बहुत ज़्यादा है और सस्ता भी है।
हम श्वेत क्रांति, हरित क्रांति, तकनीकी क्रांति के साक्षी रहे। हमने परम कंप्यूटर बनाया, चांद पर झंडे गाड़े, परमाणु संपन्न राष्ट्र हैं, आर्यभट्ट जैसा पहला कृत्रिम उपग्रह बनाया, एक बड़ी सैन्य शक्ति है, कई सारे रिकॉर्ड्स हमने बनाए हैं, लेकिन
साथ ही साथ निःशेष यानी अधूरी रह गई वैयक्तिक और सार्वजनिक जीवन की गुलामी से आज़ादी पाने के लिए संकल्प लेने का भी दिन है आज। गलत विचारों से आज़ादी, बुरी आदतों से आज़ादी, बुरे व्यसनों से आज़ादी, गरीबी से आज़ादी, अशिक्षा से आज़ादी, जनसंख्या वृद्धि से आज़ादी, बेरोज़गारी से आज़ादी, बीमारी से आज़ादी, भ्रष्टाचार बेईमानी से आज़ादी, अकर्मण्यता से आज़ादी, नक्सलवाद से आज़ादी, आतंकवाद से आज़ादी, भाषाई आतंक से आज़ादी, अतिवाद से आज़ादी, हिंसा से आज़ादी, विभाजनकारी शक्तियों से आज़ादी, लिंग भेद से आज़ादी, ऊंच नीच से आज़ादी, धार्मिक भेदभाव से आज़ादी, जात पात से आज़ादी, अस्पृश्यता यानी छुआछूत से आज़ादी, अंधविश्वास से आज़ादी, आलस्य प्रमाद से आज़ादी, सांप्रदायिकता से आज़ादी। ये आज़ादी पाना तभी संभव है जब हम अपने छह मौलिक अधिकारों के प्रति जागरूक बनेंगे, अपने ग्यारह मूल कर्तव्यों का पालन करेंगे, संविधान को जानेंगे, उसका सम्मान करेंगे, अपनी सामाजिक संस्कृति का आदर करेंगे, अपने राष्ट्रीय धरोहर का सम्मान करेंगे, अपने तिरंगे झंडे का मान करेंगे। हम राष्ट्रीय झंडा तिरंगे को सैल्यूट करते हैं क्योंकि ये हमारे संघर्ष और बलिदान का प्रतीक है। इसका केसरिया रंग हमें बलवान होने की प्रेरणा देता है। इसका सफ़ेद रंग हमें ईमानदारी और सच्चाई की प्रेरणा देता है। इसका हरा रंग हमें समृद्ध होने की प्रेरणा देता है और बीच का चक्र हमें निरंतर आगे बढ़ते रहने और चलते रहने की प्रेरणा देता है। दूसरा प्रश्न है कि जब हम सेना यानी फौज में नहीं हैं तो हम देशभक्त कैसे बने और अपनी देशभक्ति कैसे दिखाएं? तो इसका सरल सा उत्तर है कि हम जहाँ भी हैं, जिस कार्य में भी लगे हों, वहाँ पूरी निष्ठा और ईमानदारी से कार्य करते रहें। यही हमारे देश के प्रति सच्ची भक्ति और शहीदों के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि होगी। उदाहरण के रूप में यदि हम टीचर हैं तो समय पर स्कूल आएं, ईमानदारी और निष्ठा से बच्चों को पढ़ाएं, ताकि आपके स्कूल के बच्चे doctor, engineer, officer, teacher, clerk, सैनिक, पुलिस के साथ साथ एक बेहतर इंसान भी बने। यदि आप स्टूडेंट हैं तो आप रोज़ स्कूल आएँ, मन लगाकर पढ़ाई करें ताकि आप देश के एक अच्छे, सच्चे और बेहतर इंसान बन सकें। आखिर शिक्षा का मूल उद्देश्य भी तो यही है। जब भी आप कोई कार्य करें तो कार्य कितना सही है इसके आकलन के लिए गांधी जी का जंतर याद रखें कि आपके कार्य से समाज के अंतिम पायदान पर स्थित आदमी के हित में आपका कार्य है या नहीं। जब चारों ओर खुशियां हो, लोग स्वस्थ हों, शिक्षित हों, रोजगार युक्त हों, समाज भ्रष्टाचार मुक्त हो, हमारा समाज शोषण से मुक्त और समतामूलक समाज हो, यही आज़ादी का मुख्य मतलब होना चाहिए। तो आइए हम सब मिलकर महात्मा गांधी जी, शहीद आजम भगत सिंह, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, भगवान बिरसा मुंडा आदि के सपनों का भारत बनाने का कम से कम अपनी भूमिका निभाने का संकल्प लें। इन्हीं कामनाओं के साथ पुनः आप सभी को स्वाधीनता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। गर्व करें खुद पर, गर्व करें देश पर। जब भी मन में अपने कार्य की क्षुद्रता का एहसास हो तो आप यह वाक्य गांठ बांध लें कि आप महज एक व्यक्ति नहीं हैं, बल्कि पूरे राष्ट्र के अभिव्यक्ति हैं। आपके एक एक कर्म से पूरा राष्ट्र प्रभावित होता है। यकीन मानिए, आपको गर्व का अनुभव होने लगेगा। मोहम्मद इकबाल साहब ने लिखा है, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलिस्तां हमारा। जय हिंद, जय झारखंड।